असलाम वालेकुम वीवर्स उम्मीद है आप सब खेरियस से होंगे विलकम बैक जेबस किचन आज मैं आप सब के लिए औरत की दाल के बड़े की रेशिपी लेकर आई हूं दहीं बड़े की ये देड़ का पूरत की दाल भीगा कर रखी थी मैंने तीन चार घंटे के लिए इस पानी है वह रहने दूगी में इसे पीछ ने में ले लेंगे हम साथे साथ इसे अच्छा इसे पेस्ट बना लेना है हमें थोड़ा सब दर्दर रखना है पेस्ट को इस तरह से थिकनेस होनी चाहिए पेस्ट कि और हम हमें इसे फेटेंगे एंटी-वाइस दिएर्ECTION में फेटेंगे आप जैसे भी फेटना चाहें कि आपको इस तरह से दिखा रही हूँ हाथ से भी फेट सकते आप अच्छी तरीह से आवाज आएंगी इसमें पिर हम आगे की तयारी करेंगे यह हो जाएगा तो इसमें एयर भुसेंगी इस तरह से हम फेटेंगे तो और सौफ्ट और अच्छे बनेंगे हमारे बड़े इस तरह से अच्छे से फेटेंगे अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताके मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले जरूर ट्राइ कीजिए यह बहुत एजी रेसिपी है आसान है जरूर ट्राइ कीजिएगा यह रेसिपी यह देखिए इस तरह से हासे हादेली की साइट से फेटना है हमें इस तरह से यह हरी मिर्ची है जीरा है साल्ट है थोड़ा सा और अद्रक है थोड़ी सी खीसी हुई इस तरह से हरी मिर्ची भी हम चॉप करके डालेंगे इसमें और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे इसी तरीके से मिला लेंगे हम चम्चे की मदद से या हाथ की मदद से यह देखिए दही यह दही को फेंट कर रखा है मैंने इस तरीके से आप चाहे तो मिक्सर में से भी एक मतब ग्राइंट कर ले तो इसी लीप फेंट जाएगा दही यह 4 टेबल इस्पून शकर है पीसी हुई और 1 टीस्पून चाट मसाला एट किया है मैंने इस तरह से हम मिला लेंगे इस अच्छी तरीके से दही को कि यह देखें ऑई गरम के लिए रखा है अब हम फ्राइ करेंगे इस तरह से और ज्यादा चंडा भी नहीं होना चाहिए ज्यादा गरम भी नहीं होना चाहिए इस तरह से आप छोड़ते जाएं इसे कि फुल मीडियम फ्लैम करते रहेंगे हम पीच में थोड़े टाइम के लिए स्लो करेंगे बाद में फुल कर देंगे हम फ्लैम को यह पानी रखाए मैंने मैं salt add करूँगे इसमें ताकि हमारे वो बड़ों को हम इसमें add कर सके पानी में यह देखिए अच्छे से fry हो रहे हैं जब हम बड़े पानी में दाले तो पानी कुनकुना होना चाहिए ना ज्यादा गरम ना ठंडा कुनकुना होना चाहिए पानी यह दही भी अच्छे तरह से बेच चुका है शकर भी मिल गई है इसमें अच्छे से थोड़ा सा salt पी add करें आप मैं चाट मसाले में होता है थोड़ा सा इसलिए ज्यादा नहीं add किया है थोड़ा सा add किया है आप अपने टेस्ट के साफ से add कीजिए salt दही में गरीन चटनी इनली की चटनी भी इसके साथ मैंने इनली की चटनी के रेसी भी दाली है ये देखे कितने अच्छे कलर आया है बनकर तियार हो गया है अब हम इसमें डाल देंगे ये पानी में क्यास बन कर दिए यह था मैंने पानी का यह देखिए दवाजास से फूल चुके हैं इसमें पानी जल्ट हो चुका है कि है मार्मि इसे इस तरह से वाज流 है दबा कर निकालेंंग यह हथ में लेकर दबाएंगे पानी को अच्छे से दबाएंगे इसमें थोड़े से क्रैक होने चाईर या फिर आप फू की मदस से भी थोड़ा सा इसे में हलका सा खुल कर दे ताकि इसमें दही में दाले हम तो अच्छे से दहीं भी अंदर भुझ जाए कि यह देखिए इस तरह से मैंने सर्विंग बोल में निकाल लिया एसे पानी से कि आप चाहोते इस तरह से स्टोर भी करके रख सकते फ्रीजर में आठ से दर दिन के लिए इसे इसमें अब हम जीरा एड़ करेंगे पिसा हुआ जीरा इसकी जो इमली की चट्नी होती है उसमें भी थोड़ा सा जीरा एड़ करें आप टेस्ट पर अच्छा आता है जीरे से अब हम इसमें दहीं एड़ करेंगे है कि ईया जिया एक करें हम इसक रहे की और आ इण हमस्क्राइब चलई पाऊडर विधा लिदन मिलिकी चट्नी है आप हरी चट्नी विदाल सकतें पूरी ने की चट्नी north करूंगे चली एक डिने की चत्मियर ऐसे जबाउडर मैंने थरा दिना आप भी जरूर ट्राइ कीजिए, बहुत ही अच्छे बनते हैं, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, थैंक यू फॉर वाचिंग, अलाहाफिज